जी हाँ दोस्तों नमस्कार आप सभी का स्वागत है दोस्तों तीन जून से यहाँ पर बड़ी खबर निकल आ रहे हैं आपके लिए सोने के भाव में बहुत बड़ी गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है तो पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा वीडियो कि जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे तो जल्दी से सबस्क्राइब कर लीजिए देश और दुनिये की तमाम बड़ी तो राकेश जांगिड पर आरोप है कि उसने नेरेंदर मोधी के दोबारा प्रधान मंतरी बनते ही एक वेबसाइट बनाई और उसके जरिये लोगों को मुफ्त में लेफ्ट आफ देने और फुरी में सॉलर पैनेल बाटे जाने के नाम पर ब्रमीत किया वेबसाइट पर इसक अकाउंट से भी यहां पर पैसे कट सकते हैं दिल्ली पुलिस के साइबर सेल ने मोधी सरकार टू जीरो के नाम पर दोखा दड़ी के साजिस रचने के आरोप में एक आई-ाइटी ने को गिरफतार किया इसके पहचान राकेश जांगिड पूतर अरजुन राम के रूप में हुआ है जांगिड राजस्तान के नागोर का रहने वाला है वहीं से गिरफतार हुआ है आरोपी ने साल 2019 में आई-ाइटी कानपूर से पोस्ट ग्रेजुएट किया है राकेश जांगिड पर आरोप है कि उसने नेरंदर मोधी के दोबारा प्रधान मंतरी बनते ही एक वेब मुफ्त में लैप्टोप देने और फ्री में सोलर पैनल बांटे जाने के नाम पर ब्रमित किया वेबसाइट पर इसके लिए आवेदन अप्लाई करने की अंतिमतिति पांच जून बताई गई थी क्या थार राकेश की वेबसाइट पर कर राकेश जांगिड ने कर सकती हैं अब आपकी बारी अंतिमतिति से पहले अपना अवेदन जल्द से जल्द सब्मिट करें और साथ ही इस वेबसाइट पर फ्री सोनल पैनल लगवाने के लिए भी किया गया है जी हां दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो लिंक बेजा जा जा रहा था यहां पर फ गुरुवार को सोना 300 रुपए बढ़कर 33,170 रुपए परती 10 गराम हो गया है ओल इंडिया सराफा एसोशियेशन के मुताबिक चांदी भी 150 रुपए बढ़कर 37,550 रुपए परती किलो गराम हो गयी है सराफा कारवबारियों ने कहा है कि इस्तानी जोहलरों के बिज मां बढ़ने और सकारात्मक वेश्विक रुक अपनाने के कांड सोने के दाम में बढ़ोतरी हुई है निवार्क में सोना मजबूत होकर 1000 परती डॉलर यहां पर पहुंच गया है जबकि चांदी 14.61 डॉलर परती 10 कायम रही तो जी यहां दोस्तों यह आप ख़बर देख सकते ह सब्सक्राइब कर लिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लिए जय हिंद वंदे मातरम